प्यार में किस हद तक जाना सही है और कहा स्टॉप होना चाहिए एक लड़की अपने से बड़े उमर के आदमे से प्यार करती है ये प्यार उसका अपसेशन बन जाता है आज के मारी स्टोरी, सेल्फ लव, सेल्फ डिस्ट्रक्शन इन सब बारे में बात ही करती है इसने एक सीरियस टॉपिक को बहुत ये अच्छे से हेंडल किया है आपको ये पसन आएगा, तो इस वीडियो को लास्ट देखेगा वीडियो स्टार्ट करने से बहले मैं आप सब से रिक्वेस्ट करना चाता है अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है, तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा इसे चैनलों को बहुत सपोर्ट मिलता है अभी नेक्स देरी के इस एक्स्प्लेशन को स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हमारे मेन कैरेक्टर इसका नामे सीयो लो ये बहुत ही डिस्टरब थे आज ही उसका उसके बॉर्ट फ्रेंड के साथ ब्रेक अप हुआ था उसकी सब चीज़े फेक कर वो अपना गुसा निकाल रही थे ये सब चल रहा था तब ये उसे ओनलाइन किसे का मैसेज आया एक स्टेंजर था वहाँ से कहता है मैंने सुना कि तुम बहुत ही ब्यूटिफुल हो सीयो लो गहती कि ऐसा कुछ भी नहीं है मैं हार्ट ब्रोकन हूँ वहाँ से ओ स्टेंजर कहता है हार्ट ब्रोकन और ब्यूटिफुल स्ट्रेंजर ने का तो गन्फरम हो गया कि तुम ब्यूटिफुल हो इस पर सियोलो स्माइल करती है और इसी तरीके से हमारा स्टेंजर और सियोलो इन दोनों के बीज में बात चाहिए सियोलो उसके बारे में हमें बताती है क्याती है कि मैं नॉर्मल नहीं हूँ उसके स्कूल में ज़्यादा फ्रेंज नहीं है वो हमेशा से बहुत सेल सफिशेंट थी जब वो अटरा साल की हुई तो अकेली सिटी में मूँ हो गई थी वही उसने अपने आपको बरबाद किया था पर सियोलो ने हम से का इसके बारेमें हम आगे बात करेंगे सियोलो उसके पैरेंट्स की फर्स्ट बेटी थी इसके बाद बहूत सालों बाद उन्हें ट्विंच होए थे इसी वज़े से सियोलो एज़ spun आपको और उन्होंने रीज किया था उससे जो भी चाहिया होता था यह सब उसे वो दे दे थे थे उसका बहुत ख्याल रखते थे इसी वज़े से CLO को restrictions थे उसका ज़ादा पढ़ाई में भी ध्यान नहीं था उसे अपने life को लेकर problems थे जैसे का मैं पता है यह उसे लगता है कि वो अजीब है इसी वज़े से अपने parents से वो बात करती है ने कहती है मुझे psychologist के पास जाना है सबी Indian parents की तरह यह दोनों भी इसे जाता seriously नहीं लेते है CLO और stranger इन दोनों के बीच में बहुत सारी conversation online ही start होके इसके साथ बात करकर CLO को बहुत अच्छा लगता था एक दिन stranger CLO से पोच्छता है क्या तुम मेरे group से मिलना चाहती हो यह सब लोग उसके लिए बहुत important है CLO से पोच्छती है अगर एक जगा पर तुमारा group टूप रहा है और दूसरी जगा पर मैं हूँ तुम किसको choose करोगे stranger कहता है अफकोस तुमें choose करूँगा सिर्फ मुझे तुमें बजाना है पुरे group को में नहीं बजा सकता CLO कहती है कि उसे अपने school में जादा मज़ा नहीं आता उसे school बदल नहीं है stranger कहता है तो बदल डालो यह CLO के लिए heart था तो कहता है जो चीज़े हम life में करते नहीं यही हमारी biggest regret बन जाती है CLO ने अपने parents से कहा पर फिर भी वो माने नहीं उसने फिर school जाना ही बन कर दिया उसे new school में उन्हें डालना ही पड़ा वो hopeful थी कि school में उसकी friends बनेंगी वो अकेली नहीं रहेगी पूरी class में उसे कोई भी interesting नहीं लगा दो तीन लड़कों को group था जो अपने group में किसी को भी नहीं लिया करती थी एक दिन CLO ने उन्हें answer करने में help की तो वो भी उनकी friend बन गई एक दिन stranger CLO से पूछता है क्या तुम मेरे group और मुझसे मिलोगी CLO इस पर हा कहती है यही बात वो breakfast पर अपने parents से पूछ रही थे उसके parents उसके लिए वरीड थे ऐसे ऐसे वो online मिले और stranger से मिल सकती है CLO गहती है यह बहुत ही normal है वो जल्दी घर भी आ जाएगी Mother और फादर ने दोनों मिलकर इसे stickly मना कर दिया फादर CLO से बहुत प्यार करते थे तो CLO ने उसे मना लिया कि ब्लीज मदर को भी समझाओ मदर मान तो गई पर CLO जहा जा रही है उसके साथ मदर भी आती है इस cafe में आने के बाद मदर ने सब लोग को देखा क्यों किस तरह से है उसे safe लगा उसके बाद हो चली जाती है यह सारा ग्रूप CLO को वेलकम करता है थोड़ी देरे में हमारा stranger जिसका नाम है अले हो यह भी वहाँ पहुचा इन दोनों ने एक दुसरे को देखा तो इनमें बहुत ही strong chemistry थी पूरे वक्द यह सिर्फ एक दुसरे को यह देख रहे थे थोड़े टाइम में CLO की जाने का टाइम हो गया अले हो उसके पास हाया उसके नेक पर किस करता है इस किस का नाम उसने sweet किस रखा हुआ है उनके conversation में भी बहुत बार उसने use किया था यहाँ पर CLO की मदर उसे pick up करने के लिए फेसे वापस आगे तो उसे उसके साथ जाना पड़ता है CLO हमसे कहती है वो मुझसे 10 साल बढ़ा था पर बिना किसी reason के में उसके प्यार में बहुत ही heart बड़ी CLO believe नहीं कर पाती अले हो इतना handsome है पर फिर भी उसके कोई भी girlfriend नहीं वो उसे लिखती है कि दिन रात वो उसके बारे में सोचती रहती है वो उससे फिर से मिलना चाती थी उन्होंने मिलने के लिए एक जगा decide की उसने parents से का कि मैं मेरी friends के साथ जा रही हूँ रात पर वो वही रुकेगी फिर वो अले हो से मिली वो उससे बुश्चता है कि कहा जाना है वो कहती है तुम्हें जहाँ ठीक लगे वही लेकर चलो ये गाड़ी में बात करते है अलो पुश्चता है क्या कुछ आजजाएंट था क्या तुम मुझे कुछ बताना चाहती थी सियलो कहती है मैं सिर्फ तुमसे मिलना चाहती थी इसके बाद अले हो सियलो को उसके फ्रेंड के घर लेकर आया वो उससे पुश्चता है क्या तुम मेरी गर्ल्फरेंड बनोगी सियलो हा कहती है उसने फिर पुछा क्या तुम मेरी उमन बनोगी CEO लो बुश्चती है इसमें difference क्या है अलेहो उसे किस कर लेता है उसके साथ intimate होने के लिए उसे bedroom में लेकर गया अब वो intimate होने वाले थे तभी CEO लो उसे रोक लेती है यह उसका first time है तो वेट करना जाती है अलेहो भी इस बात को समझ लेता है इसके बाद यह दोनों continuous ने मिलने लग गए CEO को अलेहो की company अच्छी लगती थी वो हमेशा उसे school के बाद लेने के लिए आया करता था अलेहो ने उससे कहा था किसी को भी पता ना चले कि वो उसके साथ relationship में है यह एक बड़ा trouble हो सकता था यह एक साथ time spent करते थे make out करते थे और कभी भी intimate नहीं हुए एक दिन CEO की mother ने उसका room check किया लेहो के बारे में CEO हमेशा लिख कर रखती थी उनके बीच में क्या क्या हुआ है यह सब कुछ उसके diary में था यह mother ने पढ़ लिया और उसके साथ बात करती है कहती है कि अले हो कोन है CEO कहती है कि मैं मेरी book पर काम करी हूँ उसका character है mother को इस बात पर believe नहीं हुआ कहती है अगर तुमारा boyfriend है तो उसके साथ तुम गूम भी सकती हो तुम time spent कर सकते हो पर कभी भी उसके साथ intimate मत होना इसके बाद नेक सिन में ये दोनों make out कर रहे थे CEO कहती है कि अब मैं ready हूँ अले हो ने उससे कहा था कि उसे hurt नहीं होगा ये जूट था वैस CEO इस पर believe करती है वो उससे कुछ भी कहता फिर भी हो मान जाती है क्योंकि उसके बहुत ही ज़ादा प्यार में थी है एक दिन intimate होने के बाद वो उससे कहे भी देती है कि वो तुमसे बहुत प्यार करती हो मैं तुम्हारा tattoo भी बनवा सकती हो उसने पूछा क्या तुम मुझसे प्यार करते हो अले हो मजाग मजाग में ना कह देता है एक दिन CEO अपने friends के साथ थी साथी friends अपने relationship के बारे में बात कर रही थी CEO ने भी अपनी relationship के बारे में सब कुछ बता दिया इसके बाद उसकी friend उसे hit करने लग गे मुने लगा कि CEO एक अच्छी लड़की नहीं है वो बहुत ही अकिली बढ़ जुकी थी तो अले हो से बात करना चाती थी पर अले हो गहता है मुझे हर रोज बात करने के लिए time नहीं होता मेरी job है तो मुझे concentrate करना पड़ता है हम अलग-अलग city में रहते हैं तो रोज मिल भी नहीं सकते है अले हो ने दो दीन तक उसे बात नहीं की तो CEO ने उसे बहुत सारे voice messages भेजी हुए थे विसे उस पर गुसा हो गया गयता है ये सब नहीं चलेगा तुम्हें अकेला रहना सिखना पड़ेगा अगर किसी काम से मुझे कही जाना पड़ा तो तुम क्या करोगी CEO कहती है मैं तुम्हारे साथ चलूँगी ये सब अले हो को सही नहीं लगता इन बातों से CEO बहुत ही हार प्रोकन थी इनमें प्रॉलम्स था थी और फिर भी इनकी रिलेशनशिप कंटिनू हुई एक दिन CEO अले हो से भुशती है अगर मैं प्रिगनट होगी तो तुम क्या करोगे अले हो कहता है तुम प्रिगनट नहीं होगी तुमें भी उसी तरीके से मुझसे प्यार करना चाहिए इन सब चीज़ों को अले हो पुरी तरीके से इग्नोर कर देता है एक दिन गुसे में CEO ने उसे मैसेज किया जिसमें लिखा था कि हमने तुम से नहीं मिल सकती तुम तुमारी तरब से कोई भी कमिटमेंट नहीं दिखाते है जो सही नहीं है इसके बाद Microsoft अले हो ने उसे कोई भी मैसेज नहीं किया कोई कॉल नहीं किया CEO को लगा कि उसने बहुत बढ़ी गल्ती करती है तुम अले हो को कॉल करती है उसे Sorry कहती है पर अले हो मानता नहीं, कहता है तुमने ही मुझसे बेरिक अप किया है एक रात बहुत बारिश हो रही थी, वैसे ही सियलो उसके पास आई अले हो उसके लिए डोर भी नहीं खोलता सियलो गहती है कि मैं बहुत सौरी हूँ, उससे गलती होगे प्लीज मुझे माफ कर दो, मुझे तुम्हें खोना नहीं है वो उसका बहुत टाइम तक वेट कर रही थी, पहलास तक अले हो ने डोर ही नहीं खोला सियलो अठरा साल की हुई, उसके बैरंस कही बाहर गए थे, तो बहुत बड़ी पार्टी उसने की इसमें अले हो को भी उसने बुलाया था, पर वो नहीं आया उसे आज कर कुछ भी सही नहीं लगता, वो लिटरली मरना जाती थी सब चीजों को लेकर वो इन्स्युक्र हो गई थे, स्पेशली अपनी बोड़ी वो फिर खाना का कर उसकी उल्ड़ी कर देती थी, जिससे उसका वेट ना बढ़ पाया उसे अपने लिए एक परफेक्ट बोड़ी चाहिए थी अब अले हो से ब्रेक अप कियो है, उसे एक साल हो चुका है वो अब रहे नहीं पाई, एक दिन अले हो के घर पर पहुझ गई वो उससे बहुझता है, तुम यहां क्या कर रही हो सियलो कहती है, एक साल हो चुका है, मैं अब तुम से दूर नहीं रह सकती यह दोनों फिर किस कर लेते है, तभी अले हो की गल्फेन आके सियलो अले हो को कहती है, कि मैं बिलीव नहीं कर सकती कि उसके लिए तुमने मुझे छोड़ा, उससे कुछ भी चीज में इंटरेस्ट नहीं था वो दिन भर एक ही जगा पर पड़ी रहती थी उससे स्कुल में ऐसे लिखने के लिए कहा गया, जिसमें उसने लिखा वो उसे किसी भी चीज में इंटरेस्ट नहीं है यह उसका ऐसे बहुत डिफ्रेसिंग था, जिसमें अले हो के बारे में उसने सब कुछ लिखा था उसकी टीचर उसे कहती है, तुम्हें तेरबिस्ट के पास जाना चाहिए समझाती है, तुम्हें कोई ना कोई तो चीज अच्छी लगती हो कि, जिसे जनरलिजम है, व्राइटिंग है इस पर CLO ने भी सोचा, CLO ने इसके बाद पूरी तरीके से फूर छोड़ दिया, वो कुछ भी नहीं खाती थी वो सिर्फ जिन्दा रहे, इसके लिए सब्लिमेंट लिया करती थी जिस तरीके से CLO करती है, उसी तरीके से और भी लोग होते है इन्हें बुली मिक कहा जाता है CLO ने फिर इन्हीं लोगों के लिए एक वेबसाइट बनाई, जिनसे वो बाते कर सके उसे लगता था, इससे अपना गोल अच्छे उकर पाएगी, जो है पर्फेक्ट बोडी अभी भी हम देख सकते, CLO और अलेहो ये दोनों मिलते रहते हैं एक दिन CLO जब अलेहो के पास आए, तो उसका सारा सामान घर से निकल चुका था उसने उसे बुचा, तुम जा का रहे हो, अलेहो कहता है, मेरी एक फ्रेंड को मेरी जरूरत थी तो उसी के साथ मैं अब रहने वाला हूँ, CLO इस पर बहुत चिड़ गए CLO उसे बुच्छती है, तुमारी गल्फरेंड का क्या, कहता है उससे मैंने ब्रेक अप कर लिया है CLO इस पर बहुत चिड़ गए, उसे एकस्पेक्टेर था कि वो अलेहो के साथ रहेगी पर अलेहो खुद किसी और के साथ जाकर रहने वाला है और वो भी उसी गल्फरेंड क्यालावा कोई और है उसे बोलती है, यह मैं बुली मिखो यानि क्यों खाकर उल्टी कर देती है अलेहो गहता है, यह सब घटिया चीज़े बन कर दो C.L.O. डिस्टब थी, तो अलेहो के नाम का टैटू करवा लेती है एक दिन C.L.O. ने अलेहो को कॉल किया पर एक कॉल अलेहो की फ्रेंड ने उठाया C.L.O. सुनती है कि अलेहो उसे बता रहा था कि उसे इगनोर कर दो जिस तरीके से हमेशा अलेहो उसे इगनोर करता है उसी तरीके से इस बार C.L.O. उसे इगनोर करती है उसका कोई भी मैसेज, कोई भी कॉल का जवाब नहीं देती है एक दिन फिर अलेहो य उससे मिलने के लिए आया रात में तोनों इंटिमेट हो रहे थे तभी अलेहो स्टॉप हो गया कहता है मैं अब तुम से अट्रैक्टर नहीं हूँ तुम बहुत ही ज़्यादा स्किनी हो चुकी हो इसी मुमेंट पर अलेहो की फ्रेंड भी घर आ गई सुबा उने पर हम देखते है सियलो अलेहो और उसके फ्रेंड ये सब मिलकर ब्रेकफास कर रहे थे सियलो को रियलाइज हुआ कि इन दोनों के बीच में कुछ ना कुछ तो है ये उसके लिए अनकमफरेबल था वो फिर एक बच्ची के आवाज सुनती है ये बच्चा अलेहो और उसके फ्रेंड का था इस सिचुएशन बहुत ही वीर्ड थी अलेहो का अपने फ्रेंड के साथ एक बच्चा है वो उसके घर में रहता है ये सब होने के बावजूद एक ओपन रिलेशन्शिप है सियलो अब 18 येर्स की थी वो अपने पैरेंस के साथ रहे ऐसा कुछ भी कंबल सरी नहीं था वो सिटी में अपने फ्रेंड में रहने लग जाती है एक दिन जब वो अलेहो के साथ थी तो उसे कहती है कि तुम अब मेरे साथ आकर रह सकते हो तुम्हें उसके साथ रहने की कोई भी ज़रुवत नहीं है अलेहो कहता है कि मैं नहीं कर सकता सियलो इस पर गुसा होके वो चाती थी वो उसके फ्रेंड के साथ ब्रेक अप कर ले अलेहो कहता है कि तुम बुरी तरीके से पागल हो तुम्हें help की जरूवत है वो यहाँ उसके साथ फिर से break up करकर चला जाता है CEO लो कुछ भी खाती नहीं थी तो अब उसे side effect आना start हो गया एक दिन school में चक कर आकर वो नीचे गिर गई उसके parents को इन सब चीजों के बारे में पता चल गया उसे समझाते हैं तुम्हें हमारे साथ hospital लाना चाहिए CEO लो इस पर मना कर रहे थे जैसे सब को चल रहा है उसी तरीके से चलने देना चाहती है उसने पूरी तरीके से रेजिस्ट किया उसके parents माने नहीं उसे समझाते हैं तो मैं psychologist के पास जाना चाहिए CEO लो ने कहा जब से मैं 15 साल की थी तब से बता रही हूँ मुझे psychologist के बाद जाना है पर आपने मुझे कोई भी help नहीं की सब चीज़ों के लिए अपने parents कोई blame करती है उसके parents उसे रिस्टिक करते हैं कहते हैं तुम अकिली रह सकते हो पर हर रोज तुमें हमारे साथ hospital आना पड़ेगा उसे लगा कि उसका पूरा freedom चला जा चुका है वे से normal खाना खाने का try करती है पर खानी पाती है उसे पेट में बहुत दर्द हो रहा था ये सब देखकर उसके parents को बहुत बुरा लगा normal की lifestyle से CLO face से तंग आ चुकी थी वो directly घर से ही भाग गए अपने एक friend के साथ रहने लग गए वो drunk होती थी कुछ भी खाती नहीं थी इसी तरीके से अपना lifestyle उसने continue किया वो फिर से अलयो को मिलने के लिए कि अलयो कहता है तुम्हारे parents अभी अभी तुम्हें यहाँ ढूंटे हुए आये थे यहाँ से तुम चली जाओ CLO मानने रहे थी कहता है जल्दी से चली जाओ वरना मैं पुलिस को बलाऊंगा एक दिन अलयो के याद किये हुए वो बहुत जादा depressed होके उसने knives ली और अपने आपको cut कर दिया वो लेटर लिख कर जाती है कि मेरे date के बाद जादा गम में मत रहना मैं जिन्दा थी पर फिर भी मर चुकी थी इसके बाद movie में बहुत सारा time गुजर चुका है CLO suicide attempt से बच चुकी है वो हमसे कहती है कि मैंने try किया जिन्दा रहने का reason ढूंडने का उसे बहुत सारे reason मिल गए उसने अपने बारे में एक चीज़ notice की उसके relationship उसका खुद का pain सिर्फ यही चीज़े उसे define नहीं कर सकती वो as a person और भी बहुत सारी चीज़े है pain हमेशा से relative है उसका दर्थ कोई भी personally समझ नहीं सकता पर हर कोई इससे relate कर सकता है क्योंकि कभी ना कभी हम सब हमारी life में पागलों की तरह प्यार में थे सियलो ने अपने depression से उपर उठने की story अपने life के struggle इन सब की book लिखी उसे हमेशा से ही writing में interest था यह हमारी story एक real life story है इसके बाद वो एक बड़ी author बनी वो अब उसके third book पर काम कर रही है वो successful हुई और उसे अब दो daughters है वो अपनी life में happy है अलेयों के साथ उसके relationship toxic थी उसके लिए गलत था पर जैसे से लोग एती है कि हम सब लोग कभी ना कभी पाग के लोगी तरह प्यार में रहे है यह उसका वही experience movie share करती है हमें hope देख कर जाती है कि हमारी life में हमारे relationship के अलावा हमारे pain के अलावा और भी चीज़े हैं जो हमें define करती है इस message के साथ आज का वीडियो हम खतम करते है गर आप कोई वीडियो चलागा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करतीजेगा यह बहुत सारी movies लेकर आते रहते हो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब करतीजे और बेल नोटिविशन आइकोन दावने मत फूलेगा अब फिर से मिलेंगे और एक नमू के साथ तो ते लिए थैंक्यू आप अपने आउंका ख्याल रखिये डोंट बी लाइक सिये लो